Hello students, welcome to swamivivekanadinstitute. So in this video we will discuss our new unit that is a apparel designing, ठीक है, जो कि फोर्थ यूनिट है Home Science की UGC NET के लिए। तो यहाँ पर Apparel designing, अ, डिस्कस करने से पहले हम यहाँ पर कुछ बेसिक्स पढ़ते हैं Apparel designing का, कि Apparel designing में क्या-क्या चीजें यूज होती हैं। सबसे पहले गाइस मैं बताती हूँ आपको बॉडी मेजरमेंट्स और इक्विपमेंट्स के बारे में, ठीक है। हम कैसे बॉडी मेजरमेंट करते हैं, कौन-कौन से यहाँ पे इक्विपमेंट्स का यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर मैं बॉडी मेजरमेंट की बात करूँ तो बॉडी मेजरमेंट को हम कैसे डिस्क्राइब करते हैं? Distance between one point of human body to another point. जब भी आप बॉडी मेजरमेंट लेते हो तो कैसे लेते हैं बॉडी मेजरमेंट? एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को मेजर करते हैं, है ना। जैसे हम शोल्डर मेजर कर रहे हैं तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को शोल्डर मेजर कर रहे हैं, that is basically a measurement. तो बॉडी मेजरमेंट को हम कैसे डिस्क्राइब करते हैं? Distance between one point of human body to the another point. ये ए पॉइंट है, बी पॉइंट है, जो आप ये बॉडी मेजरमेंट करते हो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के लिए। जब भी हम गारमेंट्स की कंस्ट्रक्शन करते हैं, गारमेंट्स बना रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हम एक पॉइंट से दूसरे डिस्टेंस को मेजर करते हैं, that is basically a body measurement, ठीक है। एक वेल फिट गारमेंट आता है जब भी हम बॉडी मेजरमेंट लेते हैं, और ये जो वेल फिट गारमेंट है ये क्या करता है, पर्सन की लुक को एनहांस करता है, साथ साथ पर्सनालिटी को भी ऐड करता है। जो मेजरमेंट होते हैं गारमेंट बनाने के लिए वो ना सिर्फ स्टाइल पर डिपेंड करते हैं, कौन सा कैसे टाइप का आप गारमेंट बना रहे हो इस पे, इसकी आप सबसे पहले हम क्या करते हैं, जब भी बॉडी मेजरमेंट ले रहे हैं, है ना, सिर्फ हम गारमेंट जो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं वो डिपेंड नहीं करता कि आप कैसा कपड़ा ले रहे हो, कौन सी स्टाइल का बना रहे हो। सबसे पहले किस पे डिपेंड करती है, एज पे एंड द जेंडर और the sex of the user, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है अबाउट द बॉडी मेजरमेंट। कौन सा टूल चाहिए होता है यहाँ पर बॉडी मेजरमेंट के लिए? मेजरिंग टेप, ठीक है। मेजरिंग टेप यहाँ पर जरूरी होती है जब भी हम यहाँ पे बॉडी मेजरमेंट लेते हैं। मेजरिंग टेप कैसी क्वालिटी की होनी चाहिए? एक अच्छी क्वालिटी की मेजरिंग टेप जो है वो होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप मेजरिंग टेप का ढंग से यूज नहीं करेंगे तो बॉडी मेजरमेंट में यहाँ पे एक्यूरेसी नहीं आती है। इसलिए एक अच्छी क्वालिटी की मेजरिंग टेप लेनी बहुत ज्यादा जरूरी है। टर्न डैमेज या स्ट्रेची टेप जो है वो इनकरेक्ट मेजरमेंट देती है, इसलिए यहाँ पर जो मेजरमेंट होना चाहिए उसको एक एक्यूरेट टेप से ही लेना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे कैसे प्रोसीजर होते हैं जब भी हम बॉडी मेजरमेंट लेते हैं, क्या-क्या प्रोसीजर्स यहाँ पे अपनाए जाते हैं, तो हम डिस्कस करेंगे ये सारे प्रोसीजर के बारे में, ठीक है। कौन-कौन से प्रोसीजर लिए जाते हैं। सबसे पहले हम स्लीव्स का पढ़ेंगे, types of sleeves, skirt, pant and measurement. हर एक के मेजरमेंट क्या करते हैं, वेरी करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं नेक मेजरमेंट की बात करूं, नेक मेजरमेंट हम कैसे करते हैं? This is a round measurement taken around the base और the largest part of the neck. ये नेक से हम क्या करते हैं, एक राउंड मेजरमेंट लेते हैं, ठीक है, एक मेजरिंग टेप से, इसमें इसको हम बोलते हैं नेक मेजरमेंट।
टेप कहाँ से पास करते हैं? अराउंड द नेक, ठीक है। Pass the tape around the neck, over the collar bone in the front and the base of the neck and the back. Neck से हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर? मेजरिंग टेप से नेक का, अ, यहाँ पर मेजर कर रहे हैं, फ्रंट पार्ट से और पीछे यहाँ पर बैक से भी नेक का पूरा मेजरमेंट लिया जाता है। ये पूरा एरिया जो है बैक से पूरा कवर किया जाता है। ये मेजरमेंट में हम नेक की विड्थ लेते हैं, ठीक है, जब भी यहाँ पर कॉलर डिजाइन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए इस तरीके से नेक की मेजरमेंट ली जाती है। ये मेजरिंग टेप पीछे से पास करते हैं और यहाँ पे पूरी नेक की मेजरमेंट ली जाती है। अब जब भी आप नेक की मेजरमेंट ले रहे हो, क्या चीज याद रखनी है, leave enough, uh, room to the breathe, it should feel comfortable. यहाँ पर आपको बिल्कुल टाइट नहीं रखना है, इतना पार्ट रखना है कि यहाँ पर अगर आप कोई भी शर्ट या कोई भी चीज डिजाइन कर रहे हो कि वो पर्सन को कैसे लगे, कंफर्टेबल लगे, ठीक है। तो नेक का मेजरमेंट आपको इस तरीके का लेना है। अगर मैं शोल्डर मैंने शोल्डर मेजरमेंट की बात करूं तो this is basically a shoulder measurement. यहाँ पर this is from the front, अगर आप शोल्डर मेजरमेंट ले रहे हो तो फ्रंट से इतना आएगा और बैक से यहाँ से जो है शोल्डर के विड्थ और बैक से ऐसे वाला मेजरमेंट लिया जाता है। तो शोल्डर में कौन सा हो गया, It can be located by feeling for the end of flat bone at end of the shoulder by raising the arm until a dimple appear at the end of the shoulder. ठीक है, ये जो डिम्पल्स आता है यहाँ पर, अ, मिड में, तो हम ऐसे पूरा इन आर्म मेजरमेंट लेते हैं, किस तरीके से मेजर लेते हैं और एक इस तरीके से मेजरमेंट ली जाती है अक्रॉस द बैक। फ्रंट में एकदम स्ट्रेट यहाँ पर मेजरमेंट ली जाती है। The distance between the base of the neck and the end of the shoulder give this measurement. कौन कौन सा डिस्टेंस लिया जाता है नेक के बेस से और यहाँ पर एंड, एंड जहां पर खत्म होता है, ठीक है। This is basically a shoulder measurement. जब हम बात करते हैं शोल्डर विड्थ की या फिर बैक विड्थ की, तो इसमें हम क्या मेजर करते हैं, we measure with one end of the shoulder bone to the other at about 4 below the back neck, ठीक है। तो ये इस तरीके से शोल्डर की विड्थ को यहाँ पर मेजर किया जाता है फ्रॉम द बैक, ठीक है। ये पूरा कंप्लीट हम मेजरमेंट लेते हैं। ये इतना यहाँ पर डिस्टेंस होता है from the shoulder width to the ये वाला पूरा जवाब पॉइंट कवर करते हुए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं high chest measurement. Chest measurement कैसे करते हैं, यहाँ पर आर्मपिट से लेते हैं, ठीक है, मेजरिंग टेप को और टेप को, और यहाँ पे रिंकल्स को एलिमिनेट करते हैं, ठीक है। टेप को हम स्ट्रेट रखते हैं आर्मपिट से इन फ्रंट और बैक से पूरी मेजरमेंट लेने के लिए। ध्यान क्या रखते हैं कि टेप को हमेशा कैसे रखना है, फ्लोर के एकदम पैरेलल रखना है। बस्ट में हम कैसे मेजर करते हैं, fullest part of the bust with the tape held parallel to the floor. यहाँ पर टेप को आपको सैग नहीं करना है, एकदम यहाँ पर इक्वल तरीके से जो टेप है वो होना चाहिए। टेप टाइट होना चाहिए ताकि वो स्लिप ना करे और फिंगर्स से जब आप मेजरमेंट ले रहे हो तो वो भी स्लिप ना करे। यहाँ से आप फुल बस्ट का मेजरमेंट लेते हो और जो पार्ट होता है आर्म पिट से ये जाता है हाई बस्ट में, ठीक है। तो दो होता है मेजरमेंट, एक फुल बस्ट का और जो आर्म पिट से हम लेकर निकालते हैं मेजरिंग टेप को, that is basically are the high bust, ठीक है। तो ये आपको लर्न रखना है। नेक्स्ट अगर मैं वेस्ट मेजरमेंट की बात करूं तो वेस्ट मेजरमेंट कब होता है? जब भी हमें गारमेंट को फिट देना हो, है ना। गारमेंट को फिट देने के लिए यहाँ पर वेस्ट मेजरमेंट लिया जाता है। तो नेचुरल वेस्ट लाइन कहाँ होती है? अबव द हिप बोन, ठीक है। A cord tight at the waist which facilitate in taking this measurement. तो हम कैसे करते हैं यहाँ पर कोड लेते हैं टेप जो कि पैरेलल होती है फ्लोर से, ठीक है। ऐसे लेते हैं आप वेस्ट का मेजरमेंट। यहाँ से जो है टेप आप रखते हैं वेस्ट पे और यहाँ पर मेजरमेंट लिया जाता है, ठीक है। ये बस्ट वाला पार्ट है, this is waist, high hip and hip measurement. तो अगर मैं वेस्ट मेजरमेंट की बात करूं तो इसको आपको प्रॉपर वेस्ट से लेना होता है एक गारमेंट को फिट देने के लिए, ठीक है। हाई हिप में कितना होता है देखो, अगर मैं हाई हिप मेजरमेंट की बात करूं तो this is high hip measurement, ठीक है। ये क्या है? हाई हिप मेजरमेंट है। कितना लेते हैं? वेस्ट लाइन से थ्री इंचेस बिलो, ठीक है। वेस्ट लाइन से थ्री इंचेस बिलो हम क्या लेते हैं? हाई हिप मेजरमेंट लेते हैं। टेप को यहाँ पर होल्ड करके रखते हैं और यहाँ पर हम मेजरमेंट लेते हैं। नेक्स्ट आता है हिप का। हिप का मेजरमेंट पूरा कैसे लिया जाता है, यहाँ पर आपको देखने को मैंने बताया है, बताया है, ठीक है। दिस इज, अ, ये वाला हिप मेजरमेंट, ठीक है। यहाँ से प्रॉपर मेजरमेंट लिया जाता है। आर्म साइक या फिर आर्म होल, आर्म होल का मेजरमेंट कैसे लेते हैं? टेप को कहाँ से पास करते हैं? आर्म पिट में से and around the arm hole. ये वाला जो है ये शोल्डर सीम है, ठीक है। This is an arm side, means ये वाला पार्ट जो है यहाँ से आर्म का मेजरमेंट लिया जाता है साइड सीम से। Measure the arm side from the shoulder seam, ये शोल्डर सीम देखा जाता है, ठीक है। और यहाँ पर साइड सीम, ये साइड सीम और ये शोल्डर सीम, सीम, इससे क्या लिया जाता है? मेजरमेंट लिया जाता है फ्रंट से और बैक साइड से, ठीक है। तो ये है आर्म साइड का front waist length. Front waist length आप कैसे लेते हो? फ्रंट वेस्ट लेंथ लेते हैं यहाँ से, ठीक है। शोल्डर से वेस्ट तक का जो मेजरमेंट होता है वो होता है वेस्ट लेंथ। और बैक का कौन सा होता है? ये जो नेक पार्ट है यहाँ से, और बैक का पार्ट कौन सा होता है? Back waist length. Front waist length कौन सा है? Measure down from the highest part of the neck over the fullest part of the waist. ये नेक से जो वेस्ट का यहाँ पर डिस्टेंस है that is basically front waist length. और बैक में कौन सा आता है? शोल्डर से लेके जो वेस्ट तक आता है that is back waist length ठीक है? डायगनली जाता है एंड सेंटर से जाता है। तो ये कौन सा हो गया? This is back waist length and this is front waist length and this is arm side arm side में शोल्डर सीम लेते हैं एंड साइड साइड सीम से मेज़रमेंट की जाती है। ठीक है? अब आता है शोल्डर टू बस्ट। शोल्डर से बस्ट कैसे मेज़रमेंट लेते हो? This is shoulder. Shoulder से बस्ट तक की जो मेज़रमेंट होती है उसको हम बोलते हैं शोल्डर से बस्ट। इसको कंफ्यूज मत होना फ्रंट वेस्ट और बैक वेस्ट लेंथ से। फ्रंट में यहाँ पर नेक से ली जाती है, ठीक है, यहाँ से आप नेक से वेस्ट तक की लेते हैं, लेकिन शोल्डर से बस्ट में यहाँ पे शोल्डर से बस्ट तक की मेज़रमेंट की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे मेजर किया जाता है? From the high part of the neck to the tip of the bust. इसको हम बस्ट पॉइंट हाइट के नाम से भी जानते हैं। ये किस लिए यूजफुल होती है? जब भी हमें बस्ट पॉइंट, जब हम एक ब्लाउज की ड्राफ्टिंग कर रहे हैं, जब एक ब्लाउज बना रहे हैं, तो उस पॉइंट को, ये जो पॉइंट लिया जाता है ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है जब भी हम यहाँ पे ब्लाउज बनाते हैं। Front neck depth, front neck depth कौन सी होती है? This is front neck depth, ठीक है। ये जो मेजरमेंट लेते हो शोल्डर से नेक तक का, ये कौन सा होता है? फ्रंट नेक डेप्थ होता है। Place the measuring tape at the thickest joint of the neck and the shoulder, ठीक है, यहाँ पर रखते हो शोल्डर और नेक के बीच में, और यहाँ पर आप मेजर करते हो फ्रंट नेक लाइन को। दिस इज, ये वाला बैक हो गया, ठीक है। ये कौन सा है? फ्रंट बैक, ये वाला फ्रंट है, ये कौन सा है? बैक। बैक में भी नेक और शोल्डर के बीच में मेजरिंग टेप रख के बैक यहाँ पर जो शोल्डर आप मेजर करते हो तो ये कौन सा होता है? बैक नेक डेप्थ और फ्रंट नेक डेप्थ। फ्रंट में क्या है, हम कहाँ से देखते हैं? नेक से सेंटर फ्रंट तक। बैक में हम कहाँ से देखते हैं? यहाँ पर ये शोल्डर और नेक का जो स्पेस है बीच में डिस्टेंस है, वहाँ से लेके बैक तक, तो फ्रंट और बैक ये वाला पार्ट होता है। तो ये थे कुछ बॉडी मेजरमेंट। अब हम पढ़ेंगे स्लीव मेजरमेंट के बारे में, ठीक है। अब हम यहाँ स्लीव मेजरमेंट के बारे में पढ़ते हैं गाइस। स्लीव मेजरमेंट में क्या आता है? सबसे पहले अपर आर्म, ठीक है, अपर आर्म आता है, फिर लोअर आर्म आता है। अपर आर्म में कौन सा आता है? ये वाला, ठीक है। दिस इज एक, आप ये डायग्राम देख लीजिए हम किस तरीके से यहाँ पर स्लीव्स की मेजरमेंट लेते हैं। ये है bicep circumference, this is length to elbow, ये आर्म लेंथ है, वेस्ट सरकम, रिस्ट सरकमफेरेंस, ये एल्बो का मेजर करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम अपर आर्म के बारे में डिस्कस करते हैं। अपर आर्म में कौन सा आता है? Fullest part of the bicep with one finger underneath the tape. ये जो फुल आपका बाइसेप सरकमफेरेंस होता है, ये, ये होता है आपका कौन सा? This is upper arm measurement. Lower में कौन सा आता है? मेजर अराउंड द बॉटम और at lower edge of the sleeve, ठीक है। ये कौन सा आता है? बॉटम में, ये नीचे वाला जो पार्ट है एल्बो सरकमफेरेंस है, हम ये वाली चीज मेजर करते हैं, ठीक है, बॉटम में।
अब आता है एल्बो। एल्बो में हम क्या करते हैं, आर्म की एल्बो का मेजरमेंट किया जाता है, ठीक है। ये जो पूरा एल्बो सरकमफेरेंस आया है इसको मेजर किया जाता है और बेसिकली लेंथ से एल्बो का भी मेजरमेंट लिया जाता है, ठीक है। एल्बो रिस्ट हो गया, रिस्ट का आपको पता ही है, कलाई, इसका मेजरमेंट भी स्लीव मेजरमेंट में लिया जाता है, जहां पर यहाँ पर आपके कफ्स लगे होते हैं, है ना, तो इसका मेजरमेंट भी प्रॉपर तरीके से लिया जाता है। स्लीव लेंथ जो का, जो कि पूरा लेंथ होता है, यहाँ से ये, this is complete sleeve length, ठीक है, जो कि वेरी करता है from one style to another. For the short sleeve, short sleeve के लिए measure down the arm from the tip to the shoulder of the desired level. Full sleeves के लिए हम क्या करते हैं, आर्म को स्लाइटली बेंड करते हैं 90 डिग्री एंगल पे और मेजर करते हैं टिप से कहां तक, एल्बो तक, ठीक है, एल्बो और रिस्ट तक। तो ये सारा मेजरमेंट आता है स्लीव मेजरमेंट में। अब हम बात करते हैं स्कर्ट मेजरमेंट। स्कर्ट की मेजरमेंट कैसे करते हैं, दिस इज वेस्ट हिप्स, ठीक है। इसका सबसे पहले हम कैसे करते हैं, waist to hip measure, measure करते हैं, ठीक है। सबसे पहले वेस्ट टू हिप मेजरमेंट ली जाती है, उसके बाद यहाँ पे स्कर्ट की फुल लेंथ ली जाती है, ठीक है। सबसे पहले तो वेस्ट हिप मेजरमेंट होती है और सेकंड मेजरमेंट कौन सी होती है, स्कर्ट की लेंथ। लेंथ पूरी यहाँ पर मेजर की जाती है। कैसे मेजर होती है, from the waist line down to the desired length as per the garment design. एक तो ये लेंथ होती है वेस्ट से हिप और एक कौन सी स्कर्ट लेंथ पूरी यहाँ पर देखी जाती है। अब आते हैं पैंट मेजरमेंट पे। पैंट की कंप्लीट लेंथ ली जाती है, ठीक है, from the waist line to the desired level. ये पूरा वेस्ट से यहाँ पर लेंथ पूरी ली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है इंसीम। इंसीम क्या होता है, inner part of the thigh, inner most part of the thigh to the ankle. Thigh से लेके एंकल तक का जो डिस्टेंस आता है, ठीक है, उसको हम इंसीम बोलते हैं। अगर हम लेग की सरकमफेरेंस की बात करें तो इसमें थाई मेजरमेंट होता है, नी मेजरमेंट होता है, काफ, अ, मसल्स का मेजरमेंट होता है एंड एंकल का यहाँ पर मेजरमेंट किया जाता है। एक आता है क्रोच डेप्थ, इसको हम क्या बोलते हैं, दिस इज बेसिकली क्रोच, क्रोच, है ना। सबसे पहले वेस्ट मेजरमेंट, फिर ये पूरा वेस्ट मेजरमेंट अगर आप पैंट डिजाइन कर रहे हो, देन हिप्स मेजरमेंट आता है। ये जो लाइन होती है थाइस पे, दैट इज क्रोच, इसका मेजरमेंट लिया जाता है, नीज का मेजरमेंट लिया जाता है एंड एंकल का मेजरमेंट लिया जाता है। और कंप्लीट यहाँ से जो लेंथ ली जाती है that is basically a green line, grain line, ठीक है। तो क्रोच डेप्थ कौन सी होती है, जो कि हम बैठते हैं सिटिंग के बाद हम क्या करते हैं, मेजर करते हैं from the waist to the flat surface along the side seam. ये किस में आता है, क्रोच डेप्थ में आता है। और क्रोच लेंथ में क्या होता है, जो कि हम फ्रंट वेस्ट लाइन से बैक वेस्ट लाइन पे मेजर करते हैं टेप्स को बीच में रख के, ठीक है। तो ये जो पूरा ग्रेन लाइन है that is basically the crotch length. ये तब बनाते हैं जब हम पैंट का मेजरमेंट लेते हैं। देखो एक तो सिटिंग में आता है क्रोच की डेप्थ, इसको पूरा मेजर किया जाता है, ठीक है। और क्रोच की लेंथ कैसे ली जाती है, साइड में, ऐसे जो अभी हमने पढ़ा ना क्रोच लेंथ, इसको कैसे मेजर किया जाता है, फ्रंट वेस्ट लाइन से बैक वेस्ट लाइन पे ये पूरा क्रोच की लेंथ आती है। और डेप्थ कैसे आती है, जब भी यहाँ पर बैठकर सिटिंग पोजीशन में जो मेजरमेंट लिया जाता है, दिस इज क्रोच डेप्थ, ठीक है। बॉडी मेजरमेंट की यहाँ पर गाइस नीड क्यों पड़ती है, बॉडी मेजरमेंट एक इसलिए करते हैं ताकि यहाँ पर गारमेंट की फिटिंग के लिए, ठीक है, गारमेंट जो है वो एकदम फिट आए, तो गारमेंट की फिटिंग के लिए यहाँ पर बॉडी मेजरमेंट की जरूरत पड़ती है। अच्छा दिखने के लिए, अट्रैक्टिव दिखने के लिए यहाँ पर प्रॉपर जो है बॉडी का मेजरमेंट चाहिए होता है। अगर प्रॉपर मेजरमेंट नहीं आएगा तो यहाँ पर कोई भी चीज अट्रैक्टिव नहीं लगेगी, ना ही पर्सनालिटी जो है वो बाहर आएगी, निखर के आएगी। तो बॉडी मेजरमेंट किस लिए की जाती है, अच्छी लगने के लिए, एक अट्रैक्टिव लुक आने के लिए, फिट एकदम गारमेंट दिखता है, ठीक है। जब भी बॉडी मेजरमेंट लेते हैं तो किसका ध्यान दिया जाता है, to take care of personality of a person, ठीक है, क्योंकि सबकी पर्सनालिटी वेरी करती है from one person to another person. कोई टोल है, कोई शॉर्ट है, फैट है, लीन है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, बॉडी की मेजरमेंट करते हैं, ठीक है। इसलिए बॉडी मेजरमेंट की यहाँ पर जरूरत पड़ती है। अब जब भी हम बॉडी मेजरमेंट कर रहे हैं तो बॉडी मेजरमेंट करते हुए हमें किन चीजों का ध्यान देना है, ठीक है। जब भी हम बॉडी मेजरमेंट कर रहे हैं तो किन किन टीचर्स का ध्यान देना है। सबसे पहले अच्छी क्वालिटी का मेजरिंग टेप यूज होना चाहिए, ठीक है। अच्छी क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी का मेजरिंग टेप यूज होना चाहिए फॉर द एक्यूरेसी, ठीक है। यहाँ पर अच्छी क्वालिटी का किस लिए यूज होना चाहिए, फॉर द एक्यूरेसी, क्योंकि यहाँ पर एक्यूरेसी आती है जब भी आप अच्छी क्वालिटी का टेप यूज करते हो, ठीक है। Long metal end of the tape is used for taking vertical measurement. Long metal end लिया जाता है, ठीक है, अगर आप वर्टिकल मेजरमेंट ले रहे हो, और राउंड जो मेटल होती है वो हॉरिजॉन्टल मेजरमेंट लेने के लिए काम आती है, ठीक है। जो मेजरमेंट लेता है पर्सन वो एकदम स्ट्रेट होना चाहिए, ठीक है, एक नेचुरल पोज में होना चाहिए, जिससे क्या है एक एक्यूरेट मेजरमेंट आती है, ठीक है। Basic line of the body are to be taken into the consideration while measuring the body parts. A proper order and certain sequence should be follow. एक सीक्वेंस फॉलो होना चाहिए जब भी आप बॉडी मेजरमेंट करते हो तो वो एक सिस्टमैटिक वे में होना चाहिए। जैसे आप पहले वेस्ट का ले रहे हो, फिर बस्ट का, फिर शोल्डर का, फिर आर्म साइड, फिर वेस्ट, तो एक सिस्टमैटिक वे में बॉडी मेजरमेंट होना चाहिए, ठीक है। देखना है कि कौन सा फैब्रिक आप डिजाइन कर रहे हो, वुवन फैब्रिक है या फिर निटिंग फैब्रिक है। एक्यूरेसी मेजरमेंट में होनी चाहिए, ठीक है। और अमाउंट ऑफ ईज मतलब कंफर्टेबलनेस भी कपड़े में होनी चाहिए। ऐसा कपड़ा डिजाइन नहीं करना जिससे आपको घुटन हो, है ना। तो इसलिए बहुत ईज, एक कंफर्टेबल जो गारमेंट है वो डिजाइन होना चाहिए। और ये कब होगा, जब हम एक्यूरेट मेजरिंग टेप लेके यूज करेंगे या फिर बॉडी मेजरमेंट यहाँ पर अच्छा होगा। तो बॉडी मेजरमेंट से पहले हमें टेप का देखना है, ठीक है, कि यहाँ पर बॉडी मेजरमेंट कैसे ले रहे हो और सबसे पहले यहाँ पे टेप कैसी गाइस आपने यूज कर रखी है, ठीक है। तो ये था हमारा बॉडी मेजरमेंट का सेशन। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं और बॉडी मेजरमेंट के बारे में कि किस तरीके से हम बॉडी मेजरमेंट करते हैं। नए नए टॉपिक्स हम जो Apparel designing के हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे आने वाली लेक्चर वीडियोस में। तो यहाँ पर अगर आपको कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care everyone.